दोस्तो आज दा जो टॉपक है वो है डैफर अपडेट अगर डैफर अपडेट तो पहला आपा गल करिए कैनेड़ा दे जो प्रसेस है कितने किते प्रसेस हाले भी स्लो है मई दोजार बाइद गां बहुत सार गां एप्लीकेशन है इद्धान गां हन जिनना दा हाले डिसीज अगर तो अप्लीकेशन तो डिपैंडेंग है डिसीजन नहीं आया ता अल्टिमेटली स्टूडेंट को ऑप्शन हों दिया डैफर दी उसनों नेक्स्ट टेक दे बिच अपनी अप्लीकेशन डैफर लेनी पैंदिया आज दी वीडियो बिच एही होएगा कि की की पॉइंट अपनों त्यान रखने चाहिए है जहां क्यों जुरूरी है डैफर अप्डेट अपनी अप्लीकेशन दी डैफर अप्डेट लेना अगर इनकेज स्टूडेंट डैफर नहीं लेंदा ता उसनों की नुक्सान हो सकता है इनकेज ता उन्नों ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट करन चाहिएं पेंदिया उसन दा की वेनेफेट आया की ग्लाना त्या रखना पेंदा है जेव स्टूडेंट नूँ फीसर फंड कराऊने पेंदिया है ता फीसर फंड पेलें अपनों की त्यान रखना तैंदा है हुन सारा नों पहला कलाकर ये डैफर अपडेट दी अगर आप अपरल तक आपनों दसना पहन दा जो तोई अप्लिकेशन दा स्टेटस है अगर तोई अप्लिकेशन इन पर सहसा है तो तो बाद कॉलेज दा डिसीजन होंदा है कोलेज तोई अप्सटेशन देत्बाइट डिसीजन लगःगा जो अप्लिकेशन दा स्टेटस होसे कॉडिए ओं इनकेज तो अप्लिकेशं ने पर सहसी जबयार है कोलेज जो तो आपञेशन दिननंद्ध है della app adate दली अपनों data a appa data कर안बोनी पहें 식ंड थया है बच्चे दियां स्टूड़न्ने क्लासिस टार्ट हो रही हैं 10 महीनों 15 महीनों बट कॉलेज दाइम है एक प्रहाल दा एक प्रहाल नो अपन कॉलेज नो डैफर दे अपलाई करता हैं और आपर आजन्दा है तो स्टूड़न्न दा को अच्छन होंदा भी है लेता साधियें क् करवा देता है बट इस देविट कोई भी कंसर्टेंट दे ए चीज आथ देविट नहीं हुंदी कॉलेजी एक डेडलाइन है डेडलाइन ते अगर आपका देमांगे जो स्टेटस आपडेट करांगे उस दे कॉडिंग कॉलेज डिसीजन लेके तो अनू अगे इंटेक करके अफर प्रीपाउंड करा सकते हैं अगर डेपर अपडेट नहीं करांगे ता की की नुक्सान हो सकते हैं पहला नक्सान तोडी शीट कैंसलो सकते हैं तो यह कोलेज को इतने या डॉलर को 25 दौलर दोजाब डॉलर 1500 दौलर तक तोडी फीज दे विच्छों कटे जांदे सो पहला नुक्सान तोड़ी जो कह सागए कि फिनेंशली लॉस्तान हो सागए कितने किती तोड़ा पैसा जदो अपां कॉलिग फीज दिती है तो रिसक दे विच हो जाना है दूसरा अपां टाइमली डैपर अप्टेट नहीं लवांगे ता जो अपकमिंग इंटेक है नेक्स सब्सक्राइब अप्टेट करना बहुत जुरूरी है कदे भी इस चीज नूँ एदा हलके देविच नहीं लेना चाहिए इनकेज तोड़ा एजन्ट को कही कॉल्जस है गया हो एजन्नों मेल नहीं कर देजा एजन्नों नहीं पतारा दा स्टूडेंट नूँ अपनी इमेल सब्सक्राइब अपने एजन्न देना रहा करके अपनी इमेल दे विच्छों भी तुसी कॉल्जी नू रप्लाई कर सकते हैं तो कितना किते डैफर दे लहीं अपनों एचीज जदो तोड़ान टेक हुंदा था ते आंच रखना था हुन कई कॉल्जिस हैं हुन जदतर कॉल् कॉल्जिस दा जो एप्लिकेशन दा सिस्टम है वो खराब हो गया एप्लिकेशन वल्क दे बीच कठीया होगा बाट ओना को लोनिया सीट्स नहीं साल सो जड़तर कॉल्जिस ने डिसीजन लेता सी कि वो डैफर नहीं करना कि एप्लिकेशन नू ओ बच्चे नू ऑप्शन द कॉल्जिरिफंड पॉल्सी कॉल्जिरिफंड पॉल्सी नू चंगे तरीके नाल रीड करो एदा ना होवे के तो उसी क्लासे स्टार्ट करद गे उस्तो बाद तोड़ा वीजा रेफ्यूज होजे तोड़ी एक स्मेस्टर दी फीज कर्ट होजे चाहे किन्नी चंगी कुछ नहीं पता किस अप्ली जो अज दे टाइम दे बच अगर देखिए तक किसे भी एप्लीकेशन रिफ्यूज हो सकती है चाहे उसे किन्ने चंगे बैंड ने किन्नी चंगी प्रसेंटेज है चिंगा चंगा कॉर्स या कॉलेज हो नहीं लेता ज्यादा तर जो रिफंड पॉल्सी है कॉलेज तो रिटन दे बिच इमेल लो कॉलेज नुकी इमेल करो भी इन केज आफ्टर असी क्लासिस स्टार्ट कर दें साड़ा वीजा रिफ्यूज हो गया ता किन्ने रिफंड ली इसी लीजिबल हो गया जो कॉलेज ता नूँ ऑप्शिन देंदे आन के इन के किई जायेगी टा जाके कॉलेज स्टार्ट करो एक कोलेज बोलो इन्रॉλ्मट ले एक करो क्मेशन दे भी तो रिफ्य आफ्लीकरें रेजिकेशन दे आफिदेड करो लॉल्मेट लेटर देवीच फूल टाइम प्लूडेंbell रहेगा जिस्टे मेंचन हो disso कि उसी फूल टाइम स्टुडेंट रिजिस्टर हो गए हूँ तो लेटर तो आड़ी है लगी भी जो वीजा एप्लिकेशन उस भी चापड़ेट करो कितना किते वीजा चांस भी स्ट्रॉंग हुं दिया है वीजा आफसर डिसीजल लैंदे बीच हुं दिया कितना किते स्टार्ट करें तो वी चैलियंट स्टूडेंट हो गए वो सब तो जो जुरूरी गल है वो पैसे ही है वी अपना पैसा सेफ करो किसी ना किसे तरिकी ना वी एजदन आहो वे तुसी क्लास से स्टार्ड कर दो कालनों वीजा रिफ्यूज दो एक स्टूड़ी फीज जो तो स्टूड़ी काट करने हुँ इन केस सेम आगी कॉलेज केंदा तुसी क्लास स्टार्ड करो बट जे तो डा वीजा रिफ्यूज हुंदा ता तुसी अपना एक स्मेश्टर दी फीज गवाऊंगे ता उस केस ते बिच मेरी जो सिजेशन है स्टूड़न नो रिफंड लेना च प्राइब हो गवाऊंगे, ट्रान करो फीज रिफंड लोग ह हुँ ते उस सेम कॉलिज देबिच नेंक्स यांने टींट से बिच एक वीड़न ना क्वाढ़ि प्लाइक स्ट पर लेंके दवारह उस पीज ट्रा क्भी सब्सक्राइब करने पिछ डिले ना करो क्योंकि अगर तुसी एक कॉलिज दे पिछ फीसर पंड ले लिए ता नेक्स्ट जो तुसी ऑफर अपना अपडेट नहीं किता तक इतने किते तो जो मिस्री पेजेटेशन दा लगके कोई फाइव यर दा बैंट तक भी लग सकता बहुत सारे बच्चानों विद्धान दे लेटर आये नहीं तो अगर तो अड़ा कॉलेज चेंज हो गया कोर्स सेम आता है एक एकस्प्लेनेशन ना लाओ एक लेटर चंगे तरिकी ना लेखके जो प्राणे कॉलेज दा जाओ ता अनूं कंडिशन कॉलेज दी सीर पंड दी हो कॉल्जिस दे बिच हो रही है तो ते आंदे नाल अपना डिसीजन देखो फायर ते डैपर अपडेट करो तो ता जो टाइम रहेंदे तुसे अपना वीजा प्राप्त कर सको जहां अपना क्लासे स्टार्ट कर सको तन बाद